Women and child development recruitment 2024 statistical assistant 33 number post का रिक्रूटमेंट आया है। तो फ्रेंड्स लास्ट वीडियो में हमने डिस्कस किया था कि आपको ऑनलाइन एप्लीकेशन कैसे फिलअप करना है और आपका ये वीडियो है कि आपका सिलेक्शन प्रोसीजर क्या है और आपका सिलेबस क्या है। तो दोनों हम लोग देखेंगे कि आपका सिलेक्शन प्रोसीजर और सिलेबस क्या है, सिलेक्शन प्रोसीजर किस मेथड में आपका सिलेक्शन होगा, आपका एग्जाम होगा ना इंटरव्यू होगा, क्या क्या होगा, वो सारा चीज़ हम लोग देखेंगे। और जो सिलेबस है आपका क्या सिलेबस रहेगा रिटन एग्जामिनेशन के लिए, वो भी हम लोग देखेंगे। तो फ्रेंड्स चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और फ्रेंड्स अगर आप लोग चैनल पर नए हो तो इसी तरह इन्फॉर्मेशन कंटेंट के लिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस करके रखिएगा, जब इसी तरह इन्फॉर्मेशन और लेटेस्ट नोटिफिकेशन रिलेटेड वीडियो आपके लिए आएगा तो आप लोग को मिल जाएगा। और फ्रेंड्स अगर आप लोग ऑनलाइन एप्लीकेशन फिलअप नहीं किया तो आप लोग ये वीडियो को चेक कर सकते हो। इसमें ऑनलाइन एप्लीकेशन आपको कैसे फिलअप करना है, स्टेप बाय स्टेप आपको पूरा गाइडेंस दिया गया है कि आपको करेक्ट मेथड में कैसे ऑनलाइन एप्लीकेशन फिलअप करना है। तो फ्रेंड्स आपका जो ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट आया था उस ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट आपका नंबर फाइव नंबर पॉइंट्स में दिया गया है सिलेक्शन प्रोसीजर। तो सिलेक्शन प्रोसीजर में ए नंबर पॉइंट्स में आपका यहाँ पे है, तो ए नंबर पॉइंट्स में यहाँ पे दिया गया है the candidates whose applicant are accepted will be required to appear in an OMR based objective type written test. तो अगर आपका एप्लीकेशन एक्सेप्ट किया जाएगा, अगर आप लोग ने करेक्ट मेथड में ऑनलाइन एप्लीकेशन फिलअप किया है तभी आपका ऑनलाइन एप्लीकेशन एक्सेप्ट किया जाएगा। जहां पे आपको डिग्री क्वालिफिकेशन खोजा गया तो आपको डिग्री क्वालिफिकेशन ही अपलोड करना है। अगर आपका मास्टर डिग्री है तो आप लोग मास्टर डिग्री सर्टिफिकेट अपलोड कर देते हो तो आप, आपका कैंडिडेचर कैंसिल कर दिया जाएगा, आपको डिग्री मार्कशीट ही अपलोड करना है। अगर आपका सिलेक्शन होता है तो सिलेक्शन होने के बाद आपको ओ एम आर बेस्ड जो ऑब्जेक्टिव टाइप रिटन टेस्ट होगा तो आपको रिटन टेस्ट एग्जामिनेशन देना पड़ेगा। To be held at a venue and date to be notified later through local newspaper and official website. तो आपका जो एग्जाम होगा डेट और वेन्यू आपको बताया जाएगा थ्रू लोकल न्यूज़पेपर या फिर ऑफिशियल वेबसाइट। तो लोकल न्यूज़पेपर ऑफिशियल वेबसाइट में तो आप लोग को चेक करने में प्रॉब्लम होगा, तो आप लोग को कभी इन्फॉर्मेशन मिल सकता है कभी नहीं मिल सकता है। तो उसके लिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को प्रेस करके रखना। जब आपका एग्जाम का नोटिफिकेशन आएगा तो एग्जाम नोटिफिकेशन रिलेटेड अपडेट तो मैं इस चैनल पर आपको वीडियो के थ्रू अपडेट कर दूंगा कि आपका डेट ऑफ एग्जामिनेशन और वेन्यू कहां पे रहेगा आपका एग्जामिनेशन का। तो अपडेट मिलने के बाद आप लोग को एडमिट कार्ड डाउनलोड कर लेना है। एडमिट कार्ड डाउनलोड करने के बाद आपको जो रिटन टेस्ट देने के लिए जाना पड़ेगा, ऑब्जेक्टिव टाइप रिटन टेस्ट जो होगा ओ एम आर बेस्ड, तो वो एग्जाम आपको अटेंड करना पड़ेगा। इसके बाद नेक्स्ट है फ्रेंड्स आपका सिलेबस। तो आपका सिलेबस क्या है, the syllabus of O M R based objective type written test for each position will be as follows. तो आपका जो पोजीशन है तो आपका क्या क्या सिलेबस रहेगा जो ऑब्जेक्टिव टाइप रिटन टेस्ट होगा स्टेटिस्टिकल असिस्टेंट पोस्ट के लिए। तो आपका यहाँ पे सब्जेक्ट दिया है जनरल अवेयरनेस। तो जनरल अवेयरनेस का आपका टोटल मार्क 175 रहेगा। इसके बाद आपका रहेगा कंप्यूटर स्किल टेस्ट जो आपका 25 मार्क्स का किया जाएगा। तो जनरल अवेयरनेस टेस्ट पहले होगा, इसके बाद आपका कंप्यूटर स्किल टेस्ट होगा। यहाँ पे आपका दिया गया है the candidate qualifying in the O M R based objective type written test shall be called for an computer skill test which will be 25 marks. तो आपका जनरल अवेयरनेस का एग्जाम पहले होगा 175 मार्क्स का। अगर आप लोग इस एग्जाम पे क्वालिफाई करते हो, अगर क्वालिफाई हो जाते हो, अगर आपका नेम मेरिट लिस्ट पे आता है कंप्यूटर स्किल टेस्ट के लिए, तभी आपको कंप्यूटर स्किल टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा। इसके बाद कंप्यूटर स्किल टेस्ट आपका 25 मार्क्स का होगा। इसके बाद आप लोग कंप्यूटर स्किल टेस्ट में पास करते हो तभी आपका सिलेक्शन होगा। यहाँ पे जो आपका दिया गया है the candidate shall be called for the skill test, जो आपका स्किल टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा, किस रेशियो पे बुलाया जाएगा, ratio of one is to four.
तो रेशियो वन इस टू फोर पे मतलब एक पोस्ट के लिए आपका चार कैंडिडेट को बुलाया जाएगा। तो टोटल नंबर पोस्ट आपका थर्टी थ्री था, तो थर्टी थ्री इंटू फोर आपका जितना पोस्ट होता है उतना कैंडिडेट को आपको स्किल टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा। तो आपका एग्जाम होगा बहुत टफ होने वाला है, तो आप लोग अच्छे से प्रिपरेशन कीजिए। इसका नेक्स्ट आपका the time and date for skill test will be notified in the due course through local newspaper and official website. तो आपका टाइम और डेट जो होगा स्किल टेस्ट के लिए, पहले तो आपका जनरल अवेयरनेस जो नॉर्मल आपका ऑब्जेक्टिव टाइप होगा, रिटन टेस्ट OMR बेस्ड, तो वो एग्जाम होने के बाद ही आपका स्किल टेस्ट होगा। तो फर्स्ट जो एग्जाम होगा उसका नोटिफिकेशन जब आएगा, आपका डेट टाइम कब रहेगा, तो ये आपको लोकल न्यूज़पेपर और ऑफिशियल वेबसाइट पे ही आपको बताया जाएगा। तो आप लोग को इन्फॉर्मेशन मिलने में थोड़ा सा टाइम लग सकता है, तो इस चैनल पर मैं डायरेक्ट अपडेट कर दूंगा। उसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को प्रेस करके रखना। तो जब आपका ऑब्जेक्टिव टाइप रिटन टेस्ट का नोटिफिकेशन आएगा, एग्जाम के लिए आपका जो नोटिफिकेशन आएगा, तो आपका डेट और टाइम कहाँ पे रहेगा, वेन्यू कब रहेगा, तो सारा चीज इस चैनल पे मैं आपको वीडियो के थ्रू अपडेट कर दूंगा। इसका नेक्स्ट जब आपका स्किल टेस्ट होगा, स्किल टेस्ट का भी नोटिफिकेशन जब आएगा तो इस चैनल पे मैं आपको वीडियो के थ्रू अपलोड कर दूंगा कि आपको कौन से वेन्यू पे जाना है, कौन से डेट पे जाना है, सारा चीज इस चैनल पे मैं आपके साथ डिस्कस कर दूंगा। तो उसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस करके रखना, तभी आपको इन्फॉर्मेशन मिलेगा, नहीं तो आपको नहीं मिलने वाला है। तो फ्रेंड्स यही था आपका सिलेक्शन प्रोसीजर। और जो आपका एग्जाम होगा, एग्जाम आपका दो स्टेप में होने वाला है। पहले आपका जनरल अवेयरनेस जो ऑब्जेक्टिव टाइप होगा, इसके बाद आपका कंप्यूटर स्किल टेस्ट होगा। तो सिलेक्शन प्रोसीजर भी आपका दो स्टेप में रहेगा, पहले आपका ऑब्जेक्टिव टाइप, इसके बाद आपका स्किल टेस्ट लिया जाएगा। अगर आप लोग दोनों में पास करते हो तभी आपका सिलेक्शन होगा। और जो जनरल अवेयरनेस का फर्स्ट पास करने के बाद ही आपको स्किल टेस्ट में बुलाया जाएगा। जो आपको बुलाने का रेशियो है वन इस टू फोर है, एक पोस्ट के लिए चार कैंडिडेट को बुलाया जाएगा। इसी तरह आपका टोटल नंबर पोस्ट जितना है इंटू फोर आपका कैंडिडेट को बुलाया जाएगा अगर आप लोग रिटन टेस्ट में पास करते हो, जो आपका जनरल अवेयरनेस रहेगा। तो आपका जो जनरल अवेयरनेस है, जनरल अवेयरनेस का ब्रॉड सिलेबस आपका क्या रहेगा वो भी हम लोग इस चैनल पे देखेंगे, वीडियो के थ्रू डिस्कस करेंगे। तो आप लोग का क्या क्या टॉपिक्स के ऊपर क्वेश्चन आंसर आने वाला है और आपका किस टाइप का क्वेश्चन रहेगा और आपका objective type question related video भी हम लोग इस चैनल पर डिस्कस करेंगे कि आपका किस टाइप का क्वेश्चन रहेगा। तो उसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को प्रेस कर लेना। जब वीडियो अपलोड होगा तो आपको मिल जाएगा, नहीं तो आपको नहीं मिलने वाला है। तो फ्रेंड्स आपको वीडियो के साथ वीडियो अच्छा लगा, वीडियो से इन्फॉर्मेशन मिला, तो इसी तरह इन्फॉर्मेशन वीडियो का आपको क्या करना है आपको पहले से बता दिया मैं, तो आप लोग को कर लीजिएगा। इस और फ्रेंड्स ये वीडियो अगर किसी आपको फ्रेंड्स को जरूरत है तो आप अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिएगा जिसने स्टेटिस्टिकल असिस्टेंट पोस्ट के लिए अप्लाई किया हो। और फ्रेंड्स अगर आप लोग WhatsApp Channel ज्वाइन करना चाहते हो फॉर इंस्टेंट अपडेट, तो WhatsApp Channel का जो लिंक है डिस्क्रिप्शन में दिया गया, डिस्क्रिप्शन का लिंक क्लिक करके आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स फिर से मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।